जब भी मैं इस तरह से अपने घर में ना ये क्रिस्पी nasta बनाती हूँ, वो भी परत वाली, तो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो चलिए आज की इस recipe को शुरू करते हैं दोस्तों। इसके लिए हमें यहाँ पे होल व्हीट फ्लोर की ज़रूरत पड़ेगी। तो एक कप मैं यहाँ पे गेहूँ का आटा ली हूँ और एक कप मैं यहाँ पे चावल का आटा ले ली हूँ। चावल के आटा की जगह पे आप चाहें तो मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से कर लेना है मिक्स। फिर इसमें हमें डालना है अजवाइन और कलौंजी। अजवाइन और कलौंजी को क्रश करके डालिएगा। तो हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे अजवाइन और कलौंजी ले ली हूँ। उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक। फिर हमें इस नाश्ते को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए और क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हमें डालना है घी। तो इस आटा में हमें घी का मोयम लगाना है। तो एक बड़े चम्मच मैं यहाँ पे घी का इस्तेमाल की हूँ। घी डालने से ये होगा ना कि इस nasta को जब आप बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बनेगा ऊपर से और ये खस्ता भी रहता है खाने में। एक से दो चम्मच आप घी डालकर अच्छी तरह से आटा में मोयम लगा लीजिएगा। उसके बाद हमें इसमें पानी डालना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसका सॉफ्ट सा डो बनाना है। तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो को भी नहीं रखेंगे। तो आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि डो हमें रखना कैसे है दोस्तों। बस मेरी एक रिक्वेस्ट मानिएगा कि अगर आज की मेरी मेहनत और recipe आप सभी को अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल मत छोड़िएगा दोस्तों। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। अब यहाँ पे मैं डो बनाकर तैयार कर ली हूँ। देखिए, देख रहे हैं डो, तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मत लगाइएगा, थोड़ा सा हार्ड ही रखिएगा डो को। फिर इसे कवर करके जब तक रेस्ट देंगे। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। इतने में हमें यहाँ पे एक बाउल लेना है। फिर मैं यहाँ पे उबले हुए आलू ले ली हूँ। आलू को जब भी आप इस nasta को बनाइएगा ना तो पहले ही उबाल कर ठंडा कर लीजिएगा। आलू जब अच्छे से ठंडा हो जाएगा उसके बाद छिलके को रिमूव करके फिर इसे ग्रेट कर लेना है, या फिर आप मैसर की मदद से मैश भी कर सकते हैं। तो दो आलू मैं ली हूँ, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल रही हूँ। अब हमें यहाँ पे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर लेना है। थोड़ी सी मैं यहाँ पे रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ और हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया का पाउडर। फिर यहाँ पे भुना हुआ मैं जीरा का पाउडर डाल ली हूँ। उसके बाद इसमें जाएगा स्वाद के अनुसार नमक। इस नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए मैं यहाँ पे चाट मसाला का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो ड्राई मैंगो पाउडर भी ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसमें इस नाश्ते को और भी ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक छोटे चम्मच अचार का मसाला डाल रही हूँ। ये अचार का मसाला डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो लीजिएगा। अब इसे हमें अच्छी तरह से कर लेना है मिक्स, और मिक्स करते हुए इसे हमें इकट्ठा कर लेना है, मतलब कि इस आलू को देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा सारे मसाले को डालने के बाद, और उसके बाद आलू को कर लीजिएगा इकट्ठा। देखिए तो चलिए अब इसे भी साइड में रख देते हैं, नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ दो चम्मच गेहूँ का आटा, इसमें हमें डाल लेना है घी। तो मैं यहाँ पे घी को मेल्ट करके ले ली हूँ, घी या तेल आप कुछ भी डाल सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करके हमें इसकी स्लरी बनाकर तैयार कर लेनी है, जिसे साटा भी लोग कहते हैं। देखिए कुछ इस तरह से। तो चलिए इसे भी साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पे हमें डो को देख लेना है। देखिए डो हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो चुका है, रेस्ट करने में ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है। अब इसे हमें एक बार मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें से बॉल्स तोड़ लेने हैं। देखिए कुछ इस तरह से जैसे रोटी बनाते हैं ना जिस साइज़ का, उसी साइज़ का हमें यहाँ पे बॉल बनाकर तैयार करना है। तो चलिए मैं पहले इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बना करके तैयार कर लेती हूँ। आप लोग भी इस नाश्ता को ज़रूर बना करके देखिएगा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। चलिए अब मैं यहाँ पे इसे बेल ले रही हूँ। तो अगर आपको ऐसा लगे कि ये आपके चिपक रहा हो, बेलने में परेशानी हो, तो थोड़ा सा सूखा आटा आप इस पर डस्ट कर सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा सूखा आटा मत लगाइएगा। तो मैं इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर और इसे बेल ली हूँ। देखिए कुछ इस तरह से हमें इसे बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा मत बेलिएगा, बिल्कुल मीडियम बेलिएगा। जैसे हम रोटी वगैरह को बेलते हैं ना रोटी, बिल्कुल उसी साइज़ का और वैसे ही इसकी थिकनेस भी रखिएगा। देख लीजिए एक बार आप। तो इस तरह से मैं रोटी को बना करके तैयार कर ली हूँ। तो आज मैं परतदार नाश्ता बनाने वाली हूँ, तो इसलिए सारी रोटियों को पहले हमें बेल कर रख लेना है ताकि बनाने में ज़्यादा समय ना लगे और इंस्टेंट ये बन भी जाए। तो हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके स्लरी को लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाएंगे स्लरी, थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और फिंगर की मदद से इसे अच्छी तरह से पूरी रोटी पे फैला लेना है। जैसे मैं आज आपको ये नाश्ता बना करके बता रही हूँ दोस्तों, मेरे इस तरीके से आप बना करके देखिएगा, यकीन मानिए ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगता है खाने में और उतना ही टेस्टी भी लगता है। इसके सामने आपको samosa भी फीका लगने लगेगा, कचौड़ी पकौड़ी भी आपको बिल्कुल ही बेकार लगेगा, लगेगा कि इसी नाश्ता को बना करके खाऊं। तो इस तरह से हमें यहाँ पे तीन चार रोटियों को रख देना है। लेयर वाइज मैं यहाँ पे चार रोटी रख दी हूँ। बस आपको एक रोटी डालना है, ऊपर से आपको साटा लगाना है, फिर दूसरी रोटी डालना है। तो मैं यहाँ पे चार परत वाले इस नाश्ता को बनाकर तैयार करने वाली हूँ। तो मैं इसके ऊपर से थोड़ा-थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर ली हूँ ताकि ये बेलने में हमें कोई प्रॉब्लम ना आए। तो हमें इस तरह से इसे एक बार और बेलना है। तो पर बेलना कैसा है वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए अच्छी तरह से इसे पूरा सा मतलब बड़ा बेल लीजिएगा, बहुत ज़्यादा पतला मत कीजिएगा। और उसके बाद साइड के एजेस को इसे कट कर देना है। देखिए देख रहे हैं इसके साइड का जो पार्ट है ना, हमें इसे कट करके साइड कर देना है। और उसके बाद इसे आप उसी आटा में मिक्स करके फिर से इस नाश्ते को बना सकते हैं। चलिए मैं इसे साइड में हटा दे रही हूँ। मेरे इस तरीके से इस नाश्ता को जब बनाइएगा ना तो ये देखने में भी सुंदर लगता है और बच्चों को भी खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बच्चे तो सारा ही नाश्ता चट कर जाएंगे अकेले ही, इतना ज़्यादा ये टेस्टी लगता है खाने में।
आप अपने चाय के साथ भी इसे शाम में बना करके खा सकते हैं दोस्तों। चलिए अब मैं इसे कट कर ले रही हूँ। देखिए कुछ इस तरह से हमें इसे कट कर लेना है और अब हमें यहाँ पे आलू वाले मिक्सचर को डालना है, पर बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे आलू वाले मिक्सचर को डाल ले रही हूँ। तो देखिए सभी जगह पे थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पे आलू वाले मिक्सचर को डाल लीजिएगा। तो चलिए इस तरह से सारे मिक्सचर को मैं यहाँ पे डाल करके और फिर इसे बना करके तैयार करूँगी। तो इसे बनाना कैसे है दोस्तों वो भी मैं आपको आगे बताती जा रही हूँ। थोड़ा-थोड़ा सा हमें साइड में पानी या फिर उसी साटा में से आप लगा दीजिएगा ताकि इसे चिपकाने में कोई प्रॉब्लम ना आए, इजीली ये चिपक जाए और जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये खुलेंगे भी नहीं। तो आप चाहे तो किनारे में पानी भी लगा सकते हैं, कुछ इस तरह से देख रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा ना स्टेप बाय स्टेप, तो आप भी अपने घर में परफेक्ट recipe बनाकर तैयार कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार वालों के लिए। तो चलिए इस तरह से हमें इसे चिपका लेना है। देखिए थोड़ा सा मैं यहाँ पे किनारे में पानी लगा ली हूँ, पानी या साटा कुछ भी लगाइएगा और अच्छी तरह से इस तरह से फ्लावर जैसा हमें इसे बना लेना है चिपकाते हुए। देखिए देख रहे हैं, ये छोटे-छोटे से इस नाश्ता को बनाइएगा, बिल्कुल देखने में ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी लगेगा और खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा इस नाश्ते को। तो चलिए सभी को मैं यहाँ पे फोल्ड कर ले रही हूँ, तो एक और मैं आपको बना करके दिखा दे रही हूँ। देखिए मेरे चैनल पे दोस्तों और भी ढेर सारी recipes है जो मैं आसान तरीके से बनने वाली recipes शेयर की हूँ आप सभी के साथ। प्लीज़ उसे भी आप एक बार देखिएगा और recipe को कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आप लोगों को मेरी recipe कैसी लगती है और मेरी वीडियो को आप कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं। इस तरह से सारे नाश्ता को हमें बना करके रेडी कर लेना है। चलिए अब साइड में रख देते हैं, गैस की तरफ चलते हैं। तो मैं यहाँ पे गैस पे एक पैन रख ली हूँ, उसमें हमें तेल डालना है और हाई फ्लेम पे तेल को गर्म करना है। छोटा सा मैं आटा का टुकड़ा डालकर देख ले रही हूँ, देखिए ये ऊपर आने लग रहा है। तो चलिए तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हमें यहाँ पे फ्लेम को लो रखना है। जैसे ही तेल का तापमान ज़्यादा गर्म हो तो फ्लेम को लो रखिएगा और एक एक करके इस नाश्ते को इस तेल में डाल दीजिएगा। और तेल में डालने के बाद इसे तुरंत से मत हिलाइएगा, बस एक साइड से इसे थोड़ा सा सिकने दीजिएगा। उसके बाद आप इसे साइड साइड से इस तरह से रोटेट कीजिएगा। देखिए जैसे मैं आपको अभी अपने वीडियो में बनाकर दिखा रही हूँ ना, सेम प्रोसेस अपनाइएगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब मैं यहाँ पे फ्लेम को करती हूँ मीडियम, क्योंकि जैसे ही तेल का तापमान थोड़ा सा ठंडा होगा तो फ्लेम को आप यहाँ पे मीडियम रखिएगा, पर बहुत ज़्यादा हाई मत कीजिएगा, नहीं तो ये नाश्ता ऊपर से जलना स्टार्ट हो जाएंगे और अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। आपको भी परफेक्ट और क्रिस्पी नाश्ता बनाना है तो इस छोटी-छोटी बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा और इसे उलट-पुलट करके अच्छी तरह से इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करके निकाल लेना है। एक बार इस नाश्ता को बनाना तो बनता है दोस्तों, और इस recipe को ना फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। देखिए।
सुन लिया आवाज़, कितनी क्रिस्पी ये हमारा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है ना। देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। मैं जब भी इस तरह से परतदार ये नाश्ता बनाती हूँ ना गेहूं के आटे से, तो मेरे घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। I hope आपके भी फैमिली में सभी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा जब आप इस तरह से बनाकर उन्हें खिलाएंगे। देखिए काफ़ी गर्म है तो तोड़ने में मुझे प्रॉब्लम आ रही है, पर ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प होता है ऊपर से और अंदर से खाने में ये सॉफ्ट और टेस्टी लगता है। तो चलिए मैं यहाँ पे खट्टी मीठी चटनी के साथ इसे सर्व कर ले रही हूँ। आप इसे शाम में चाय के साथ भी इंजॉय करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.